हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? चलो अपना इंट्रोडक्शन तो हो चुका है, अपना दो पार्ट देख चुके हैं आप वीडियो के। अब ये थर्ड पार्ट है जिसमें आप अपना अकाउंटिंग का फर्स्ट चैप्टर है जो पूरा कंप्लीट कर लेंगे। आपका आज है जो अकाउंटेंसी का पहला चैप्टर है इलेवेंथ क्लास का, वो ख़त्म हो जाएगा अकाउंटिंग का जनरल इंफॉर्मेशन। तो चलिए शुरू करते हैं अकाउंटिंग का पहला चैप्टर एंड करने की और शुरुआत करते हैं। तो हमने जहाँ कल छोड़ा आ, मतलब पहले पार्ट में जो छोड़ा था वो मैं आपको बता दूं कि हमने कहाँ छोड़ा था कि हमने लास्ट छोड़ा था लेखांकन के उद्देश्य यानी ऑब्जेक्टिव ऑफ अकाउंट्स। तो यहाँ पर हमने कंप्लीट कर लिया था। इसके बाद हम अपना अगला टॉपिक पढ़ेंगे। आप अपनी बुक्स में चेक करते रहना कि कोई टॉपिक रह ना जाए या आपको पढ़ने में समझ में नहीं आया तो आप फिर से मेरे से पूछ सकते हैं। तो हम अगला शुरू करते हैं। अकाउंटिंग का जो है हमारी लाइफ में या हमारे आसपास या हमारी बिजनेस में उसकी क्या भूमिका है। तो रोल ऑफ अकाउंटिंग या लेखांकन की भूमिका अपने जीवन में हो या अपने व्यापार में हो या कहीं कहीं पर भी देखो, जहाँ रहते हो, जिस जगह फील्ड में हो, अपने आसपास देखो कि क्या कहीं ना कहीं आपके आसपास अकाउंटिंग का यूज़ हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो जब आप अपने आसपास देखेंगे तो आपको खुद ही पता चल जाएगा कि एक अकाउंटिंग नहीं होती तो क्या होता, क्या होता आपका बैंक बैलेंस का, कि आप बैंक में पैसा जमा करवा के आ जाते हो और फिर पता चलता है कि उसका तो वहाँ पे अकाउंटिंग कहीं कोई लेखा जोखा ही नहीं है भैया। अगर पैसे किसी ने खा लिया बीच में तो पता भी कैसे लगेगा। तो अकाउंटिंग बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है हमारे लिए, हर फील्ड में, हर जगह। आप अपने घर का लेन देन है तो उसका भी हिसाब या ब्यौरा या लेखा करके रखते हैं तभी आपका मेंटेन रहता है। पापा जी पहले से बजट बना लेते हैं कि हमें कौन सा सैलरी आती है, कौन सा पैसा कहाँ पे खर्च करना है, तो उसके लिए भी अकाउंटिंग यूज़ होती है। हाँ, वो अलग है कि हम लोग अकाउंट्स के बंदे उसको अकाउंटिंग के जो रूल हैं उसके अकॉर्डिंग यूज़ करते हैं और बाकी लोग बिना नॉलेज के भी उसको यूज़ करते हैं, लेकिन यूज़ तो सारे के सारे लोग करते हैं क्योंकि अकाउंटिंग जो भी करता है उसमें वो जो भी लेखा करता है वो क्या किस चीज़ का करता है, फिनेंशियल डेटा का ही तो करता है। अपने लेन देन रोज जो रोज़ के उसके लेन देन होते हैं उन्हीं का तो लेखा। आपकी दुकान होगी तो आप उसमें भी तो लेखा करेंगे, उसमें भी तो अकाउंटिंग करेंगे। तो इस तरीके से आपका जो अकाउंटिंग का जो रोल है, वो भूमिका है, वो आपकी लाइफ में, आपके बिजनेस में, आपके आसपास में, अपने जीवन में या पूरे, मैं कहूँ तो पूरे विश्व में अकाउंटिंग का क्या रोल है, क्या भूमिका है। तो इस टॉपिक को आप अपनी तरफ से, अपनी तरफ से क्लासीफाई करेंगे, अपनी तरफ से व्याख्या करके उसको लिखेंगे, उसमें क्या होता है खुद की तरफ से लिखेंगे। ये टॉपिक मैं खुद आपसे पूछूंगी इन द डाउट्स क्लास. तो जब भी हम मिलेंगे ना तो इसके बारे में आप पढ़ के आएंगे, मैं बताऊँ पूछूंगी आपका कि अकाउंटिंग की भूमिका क्या है, रोल क्या है अकाउंटिंग का। आप पढ़ने तो आ गए अकाउंटिंग, लेकिन मुझे ये तो बताओ कि क्यों पढ़ने आए, क्या ज़रूरत पड़ी आपको अकाउंटिंग पढ़ने की। तो ये तो आप खुद प्रिपेयर करके आएंगे क्योंकि ये तो आप ही के लिए क्वेश्चन है। तो पढ़ के आना अपनी बुक्स में, बुक में जो भी लिखा है पढ़ के आना, रीड करके आना, फिर आके मुझे बताना कि इसमें क्या लिखा है आपने और क्या नहीं लिखा है। अपना नोट्स खुद अपनी लैंग्वेज में प्रिपेयर कर लेना। नेक्स्ट अब हम पढ़ेंगे अकाउंटिंग के जो बेसिक टर्म्स हैं, अकाउंटिंग के बेसिक टर्म्स हैं यानी पारिभाषिक शब्द है जो हम अब अकाउंटिंग के अंदर जो हमारी लैंग्वेज होती है अकाउंटिंग की, उसके अंदर हम जो जनरली अपनी भाषा में यूज़ करते हैं, लैंग्वेज में यूज़ करते हैं वर्ड, उससे थोड़े से डिफरेंट हैं कुछ इसके अकाउंटिंग के पर्टिकुलर खुद इसके वर्ड हैं, उनको आप समझ लें कि वो लिखे हैं तो उसमें उसका मीनिंग क्या होता है, उसका यूज़ कब होगा उस वर्ड का, उसको हम कब अपनी अकाउंटिंग के टाइम कौन से ट्रांजैक्शन में उसका नाम लिखेंगे या उसका यूज़ करेंगे। तो पहले तो सबसे पहले शुरुआत होती है एक एंटिटी की या इकाई की। अकाउंटिंग में एक एंटिटी क्या होता है, एक इकाई है मतलब एक उपक्रम होता है। उपक्रम मतलब एक जो बिज़नेस होता है उसका, जैसे कोई फैक्ट्री है या कोई दुकान है तो उसको हम क्या कहेंगे, एक इकाई, उसी के लेखे कर रहे हैं ना हम। तो एक फैक्ट्री के लेखे करो या एक एंटिटी के लेखे करो, तो एक कंपनी के लेखे करो, तो वही आपकी क्या होती है, एक एंटिटी या इकाई जिसके आप लेखे रखोगे अपने पास, मतलब आपका जो बिजनेस है उसका। नेक्स्ट रहता है लेन देन या ट्रांजैक्शन किसे कहते हैं। तो मैंने ट्रांजैक्शन अच्छे से बताया था कि आपकी कंपनी या आपका बिजनेस है, उस बिजनेस के अंदर आपके कस्टमर और आपके बीच में जो फिनेंशियल एक्टिविटी होती हैं, जिस फिनेंशियल लेन देन होते हैं कि माल बेचना, खरीदना या उसको वापस रिटर्न करना, वापस पेमेंट करना, ये सारे क्या होते हैं, लेन देन होते हैं। और लेन देन कैसे होते हैं, इकोनॉमिक लेन देन होते हैं, तो उनको हम क्या कहते हैं, लेन देन यानी ट्रांजैक्शन। ट्रांजैक्शन मतलब अपनी जो भी बिजनेस के अंदर एक्टिविटी होती है, जो भी पूरे डे में या जो पूरे साल के अंदर जो भी हम लेन देन करते हैं कि कुछ दिया किसी को बदले में कुछ लिया, तो वही आपके ट्रांजैक्शन होते हैं, इकोनॉमिक ट्रांजैक्शन। तो ट्रांजैक्शन तो दोनों होते हैं, इकोनॉमिक एंड नॉन इकोनॉमिक, यानी financial and non financial activity तो दोनों होती हैं, लेकिन आप अकाउंटिंग के अंदर उसकी फिनेंशियल एक्टिविटी यानी उसकी इकोनॉमिक इवेंट को लिखते हैं। चलो नेक्स्ट, आपकी असेट्स क्या होती है। एसेट्स कंपनी में जो भी, जैसे असेट्स को मैं बता दूं, एसेट्स को दो पार्ट में डिवाइड करते हैं। असेट्स को दो पार्ट में, current assets and non current asset. तो पहले तो करंट एंड नॉन करंट होता क्या है ये समझ लेते हैं। करंट वो होता है जो आपके बारह महीने करंट होता है वो बारह महीने के अंदर तक रहता है या बारह महीने के अंदर उसका पेमेंट हो जाता है, या तो आप किसी को पेमेंट कर देते हो या आप किस आपको कोई पेमेंट कर देता है। मतलब ये जो करंट है वो सिर्फ बारह महीने की लिमिट्स में चलता है, बारह महीने के अंदर उसका पेमेंट हो जाता है या पेमेंट रिसीव हो जाता है। जो ट्रांजेक्शन सिर्फ बारह महीने तक चलेंगे और बारह महीने के बाद वो सेटल हो जाएंगे, उनका वो क्लोज हो जाएंगे, उसको हम कहते हैं करंट। नॉन करंट जो बारह महीने से लंबे टाइम तक चलेंगे, बारह महीने से लंबे, अगर बारह महीने के अंदर है तो, तो वो करंट हो जाएंगे। जो ट्रांजैक्शन या जो संपत्ति बारह महीने से आगे तक चलेगी, जैसे आपकी मशीन है तो क्या बारह महीने तक ही यूज़ कर पाओगे? बारह महीने के बाद उसका यूज़ नहीं होगा? होगा। ट्वेल्व मंथ के बाद में भी हम उसका यूज़ करेंगे तो वो हमारी जो मशीन होगी वो कैसी होगी? नॉन करंट असेट होगी। कौन सी होगी? नॉन करंट असेट्स होगी। और वहीं पे मैं बोल दूं कि आपका कैश होता है, तो कैश तो भाई जनरली अभी ज़रूरत पड़ गई तो अभी खर्च कर देंगे हम, तो कैश हमारी कैसी असेट होगी? वो करंट असेट होगी, करंट असेट्स होगी। जैसे आपने उधारी माल बेचा किसी को, उधार में माल बेचा तो आपको सामने वाला बंदा पैसे देगा, तो आप उधारी कितने टाइम तक करेंगे? मतलब ज़्यादा से ज़्यादा दो महीने, तीन महीने, और ज़्यादा से ज़्यादा खींच लेंगे तो बारह महीने से ज़्यादा तो हम उधारी नहीं करते ना। तो उसको हम किस में रखेंगे, नॉन करंट या करंट में? करंट में रखेंगे। तो उधारी जो माल अपन बेचते हैं उनको हम क्या कहते हैं? देनदार, पैसे देने वाले, हमको पैसा देंगे क्योंकि हमने उनको उधार माल बेचा है, तो उनको हम क्या कहते हैं इंग्लिश में, हमारा जो अकाउंटेंसी की भाषा में उसको कहते हैं देनदार को डेटर्स यानी डेप्स। तो असेट आपको समझ में आ गया कि असेट्स क्या होती है, जो कंपनी की खुद की संपत्ति होती है, कंपनी का खुद का अपना उस पर अधिकार होता है। जैसे कंपनी के पास माल का स्टॉक पड़ा हो, या कंपनी का फर्नीचर हो, या कंपनी की मशीनें हो, या कंपनी का बिल्डिंग हो, कंपनी की खुद की प्लॉट हो, या कंपनी का कोई भी इक्विपमेंट हो जो कंपनी का, मतलब जैसे कंप्यूटर है वगैरह, जो भी कंपनी में यूज़ आते हैं उनकी खुद की कंपनी का खुद का ख़रीदा हुआ है, तो वो तो होता है कंपनी का असेट। और दूसरा होता है कि कंपनी ने किसी से, जैसे ये तो असेट्स ख़त्म हो गई, अब उसको क्लासीफाई करना होता है कि करंट एंड नॉन करंट। तो मैंने उसकी कंडीशन बता दी कि करंट कौन से रहेंगे और नॉन करंट कौन से रहेंगे। फिर उसके बाद असेट ख़त्म हुआ, असेट के बाद हम पढ़ेंगे लाइबिलिटीज़ यानी देयताएँ, मतलब जो जिसको आप पेमेंट करेंगे, मतलब आपने किसी से उधार माल ख़रीदा है। अब लाइबिलिटी को भी दो पार्ट में डिवाइड करते हैं, करंट एंड नॉन करंट। तो आपको मैंने बता दिया, जिनको आप बारह महीने के अंदर अंदर पेमेंट कर देंगे तो वो तो हो जाएंगे आपके करंट, और जिनको बारह महीने के बाद पेमेंट करना है वो आपके रहेंगे नॉन करंट। तो जो लोग आप में पैसा मांग रहे हैं, जिनको आपको पेमेंट करना है, जैसे आपने कंपनी ने है जो लोन ले रखा है तो लोन का पेमेंट तो आपको करना पड़ेगा। अगर वो लोन आपने शॉर्ट टाइम लिया है, मतलब दो महीने, चार महीने, छः महीने के लिए, तो वो आपकी लाइबिलिटी हो जाएगी करंट लाइबिलिटी। और अगर आपने पाँच साल के लिए किसी बैंक से या किसी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट से लोन लिया है तो उसको आप क्या करेंगे, पाँच साल के लिए है तो उसको नॉन करंट लाइबिलिटी के अंदर डाल देंगे। तो ये लाइबिलिटी आपकी हो गई current and non current liability में आपके क्या क्या होते हैं कि जैसे आपने किसी से उधार माल खरीदा है तो बदले में आपको पेमेंट उसको करना होगा, मतलब आपने उधार माल लिया है, मतलब लेनदार आपके जो मांगने वाले होंगे वो ज़्यादा हो जाएंगे। तो जैसे आपने दे दिया था माल उधार तब देनदार थे, तो वैसे ही अब किसी से उधार लिया है तो आपके लेनदार हो जाएंगे। लेनदार को कॉमर्स की भाषा में जो आपके कहते हैं क्रेडिटर्स, क्या कहते हैं, क्रेडिटर्स। तो आपके क्रेडिटर क्या हो जाएंगे, वो भी आपकी लाइबिलिटी हो जाएगी। जैसे लोन लिया है तो वो भी आपकी लाइबिलिटी हो जाएगी। अभी के लिए आप सिर्फ इतना समझ लें कि असेट्स और लाइबिलिटी होती क्या है। मतलब लाइबिलिटीज़ वो होती है जिसको कंपनी अपने जीवन काल में भुगतान करेगी, पेमेंट करने के लिए बाध्य है, उसको पेमेंट करना ही होगा। और एसेट्स वो होती है जिसको जो कंपनी की खुद की संपत्तियाँ होती है उसको बेच के वो पैसा खरीद अपना पैसा वसूल कर सकती है, लेकिन लाइबिलिटीज़ को बेचा नहीं जाता, उसका तो पेमेंट करना होता है। समझ में आया? नेक्स्ट आपका रहता है कैपिटल, पूंजी। पूंजी क्या होता है, कैपिटल क्या होता है? अब पूंजी, पूंजी मतलब धन, धन यानी पैसा। आप अपने व्यापार को शुरू करने के लिए जो पैसा लगाते हैं, अपने घर से जो लाके पैसा या धन लगाते हैं, उसको हम पूंजी कहते हैं, कैपिटल कहते हैं। तो ये भी व्यापार के लिए क्या है, कैपिटल है, जो व्यापार के लिए क्या है। देखो व्यापार अलग होता है, व्यापारी अलग होता है। ये सारी चीज़ें हम व्यापार से रिलेटेड पढ़ रहे हैं, व्यापारी से रिलेटेड। हमें व्यापारी से कोई मतलब नहीं, बिजनेसमैन से हमें कोई मतलब नहीं है, हमें बिजनेस से मतलब है। हमारा बिजनेस तो देखो बिजनेस है वो हमारा हर जगह एक जैसा रहेगा, हम किसी भी फील्ड में जाएंगे, लेकिन बिजनेसमैन है वो आए दिन बदलते जाएंगे। हमें बिजनेसमैन से कोई मतलब नहीं रखना है, हमें सिर्फ और सिर्फ अपने बिजनेस पर फोकस करना है। चाहे हम किसी भी कंपनी में जाएँ, लेकिन वहाँ पर जो अकाउंटिंग होगी वो इसी तरीके से, इसी ढंग से, इसी वर्ड्स में होगी, लेकिन वहाँ का ओनर है, वहाँ का मालिक है या वहाँ का बिजनेसमैन है, वो चेंज होता रह सकता है, क्योंकि फादर है, फादर के बाद उसका बेटा आएगा, उसके बाद उसका बेटा आएगा, लेकिन हमारी जो अकाउंटिंग की पॉलिसियाँ हैं वो सेम रहती रहेगी। तो हमें क्या करना है, जो व्यापारी ने है जो पैसा लगाया है बिजनेस के अंदर, व्यापारी ने पैसा लगाया है तो पैसा लगाया है तो बिजनेस के लिए बताओ अब ये पैसा बिजनेस वापस पेमेंट तो करेगा ना, बिजनेसमैन को। तो ये भी कंपनी के लिए क्या होती है, एक लाइबिलिटीज़ होती है, एक देयताएँ होती है। तो इसको कैसे निकालते हैं कि कंपनी की जितनी भी असेट्स हैं, कंपनी की जितनी भी संपत्तियां हैं, उसमें से हम अपनी जो कंपनी की लाइबिलिटी है other than capital, other than capital, capital के अलावा जितनी भी लाइबिलिटीज़ है उसको एसेट्स में से माइनस करेंगे, तब जाके हमारी क्या आ जाएगी, कैपिटल। ये फॉर्मूला है, आगे आपको काम भी आएगा, तो इसको देख लें कि सारी संपत्तियों में से हम अपने दायित्वों को माइनस करेंगे, तब जाके हमारी कंपनी की जो पूंजी, हमारे व्यापार में कितना पैसा लगा है या कित, कितना पैसा लगाया गया है उसको हम पता कर पाएंगे। चलो नेक्स्ट हम पढ़ते हैं सेल्स। सेल्स क्या होती है, तो देखो सेल्स भी दो पार्ट में डिवाइड होती हैं, एक होती है सेल कैश में और एक होती है क्रेडिट में। कैश में सेल मतलब आपने माल का विक्रय किया, माल को बेचा, उधार में बेचा या रोकड़ में बेचा। अगर रोकड़ में बेचा है तो वो आपकी कैश में सेल होगी, और अगर आपने माल को उधार में बेचा है तो वो आपकी क्या होगी, क्रेडिट सेल होगी। अब है नेक्स्ट, सेल ख़त्म हुआ, रिवेन्यू मतलब आगम। रिवेन्यू मतलब आपकी कंपनी जो डेली के आ, जो आय होती हैं, इनकम होती है, माल मतलब आपकी कंपनी जनरल माल बेचती है और बेचने से जो भी पैसा आ रहा है उसको हम आगम कहते हैं। मतलब जो भी पैसे आ रहे हैं उसको हम कहते हैं आगम। आगम मतलब जो आपका रेवेन्यू होता है उसको हम आगम। तो आगम को आप देखेंगे ना तो आगम में जनरली अपन हर बिजनेस में अपन को कहीं ना कहीं रेंट है, कमीशन है, जो भी अपन बिजनेस करते हैं कहीं ना कहीं अपन को ब्याज तो मिलता ही है, कहीं कमीशन मिल जाता है, कहीं प्रॉफिट हो जाता है, कहीं रॉयल्टी है, किराया है, रेंट है, वो आपको इनकम होती है, मतलब उसके रूप में आपको पैसे मिलते हैं। आपने किसी को बिल्डिंग रेंट पे दी तो बदले में आपको रेंट मिला, तो रेंट आपका क्या होगा, आगम होगी। जैसे आपने कोई काम किया, किसी का आपस में कॉन्ट्रैक्ट करवाया और वहाँ पे आपको कमीशन मिल गया, तो कमीशन आपके लिए क्या है, आगम है। तो मतलब जनरली जो आप अपनी कंपनी के अंदर कंपनी के अंदर जो व्यवसाय करते हैं और उस व्यवसाय में जो अपनी वस्तुओं का सेल करते हैं या अपने उपयोगकर्ता मतलब जो उपभोक्ता होते हैं उनको कोई सेवा प्रदान करते हैं, कोई सर्विस देते हैं और बदले में कुछ अप फीस है या प्रॉफिट प्राप्त करते हैं, प्रॉफिट अर्न करते हैं, तो उसको हम क्या कहते हैं, रेवेन्यू, मतलब आपका इनकम। अब है एक्सपेंसेस। एक्सपेंसेस मतलब व्यय, ध्यान रखना एक्सपेंसेस और एक्सपेंडिचर ये दो अलग अलग हैं, इनमें क्या फ़र्क होता है वो मैंने यहाँ पे लिख दिया है, ध्यान रखना। एक्सपेंसेस क्या होता है, एक्सपेंसेस जनरल वही खर्चे होते हैं कि आपने दुकान किराए पे ले रखी है तो आप उसका किराया देंगे तो वो आपके लिए खर्चा हो गया। जैसे आपने किसी को कमीशन दिया या किसी को डिस्काउंट दिया तो ये आपके खर्चे हो गए। किसी को सैलरी दे सैलरी दे दी, किसको इंटरेस्ट या ब्याज दे दिया, तो वो आपके खर्चे हो गए जनरली। तो ये खर्चे कौन से होते हैं? जो एक्सपेंसेस होते हैं। एक्सपेंसेस कौन से होते हैं? व्यय क्या होता है कि प्रॉफिट होता है ना, वो आपको ऐसे खर्चे करते हैं आप जिनका प्रॉफिट आपको मतलब बारह महीने के अंदर तक ही मिलेगा। कैसे? जैसे आपने रेंट, कोई बिल्डिंग दी और एक महीने का रेंट दिया या बारह महीने का रेंट दिया, अब उसका रेंट जितना दिया है बारह महीने का दिया तो आपको बारह महीने ही रहने दिया जाएगा। मतलब जितना पेमेंट करोगे उसका यूज़ उतना ही कर पाओगे, पेमेंट जितना करा है उतना ही उसका यूज़ कर पाओगे। मतलब उसका प्रॉफिट आपको, मतलब जो खर्चा किया है उसका प्रॉफिट उसके खर्चे का जो आपको क्यों किया है, क्योंकि किसी किसी ना किसी उद्देश्य से किया होगा, तो वो उद्देश्य आपका एक साल के अंदर पूरा हो जाएगा और आपको उसके बदले में आपको प्रॉफिट मिल जाएगा। जैसे किसी को आपने उधार में माल बेचा है और उस पर कोई आपका डिस्काउंट आपने दिया, तो क्यों दिया डिस्काउंट? कि आपको जल्दी से जल्दी पेमेंट मिल जाए, तो जल्दी से जल्दी पेमेंट आपको बारह महीने के अंदर अंदर मिल जाएगा क्योंकि आपने डिस्काउंट दिया, एक खर्चा किया। दूसरा है एक्सपेंडिचर। इसमें क्या होता है, आप एक ऐसा खर्चा करते हैं जिसका आपको प्रॉफिट लॉन्ग टाइम तक मिलता है। खर्चा तो आप एक बार कर देते हो लेकिन उसका प्रॉफिट है ना वो लॉन्ग टाइम तक मिलता है। और एक्सपेंसेस में क्या होता है, आपको बार बार जब जब भी आपको प्रॉफिट चाहिए हो तो बार बार आपको खर्चा करना पड़ेगा क्योंकि उसकी लिमिट्स होती है, वो जल्दी से जल्दी ख़त्म, जैसे ही आपका अमाउंट ख़त्म, टाइम ख़त्म, अमाउंट ख़त्म, प्रॉफिट ख़त्म। लेकिन ये क्या होता है, जैसे आपने मशीन खरीदी, मशीन खरीदेंगे तो एक बार आप पेमेंट करेंगे और पेमेंट करने के बाद उस मशीन का क्या बारह महीने तक ही यूज़ कर पाएंगे, उससे आप सिर्फ फ़ायदा क्या बारह महीने तक ही ले पाएंगे या उसकी जो अमाउंट है क्या उतना ही ले पाएंगे? नहीं, उसका लॉन्ग टाइम तक हम यूज़ करेंगे और लॉन्ग टाइम तक उसका प्रॉफिट हम अर्न करते रहेंगे, उससे हम अपना माल बनाते रहेंगे और बदले में हम अपना प्रॉफिट अर्न करते रहेंगे। तो ये एक्सपेंसेस और एक्सपेंडिचर दो तय व्यय एंड खर्च, ध्यान रखना, ये अक्सर आपको कन्फ्यूज़न में डालेंगे तो इसका ध्यान रखना। अब है प्रॉफिट। प्रॉफिट तो आराम से पता चल गया होगा सबको, अच्छे से मालूम होगा कि कंपनी के सारे खर्चे हैं और सारी इनकम है, तो कंपनी की पूरी जितनी भी इनकम है उसमें से खर्चों को माइनस कर दोगे तो आपको प्रॉफिट होगा, मतलब पॉजिटिव आंसर। मतलब सौ रुपये का आपका खर्चा आया और दो सौ रुपये की इनकम होती है तो दो सौ माइनस सौ करेंगे तो वन हंड्रेड जो पीछे बचेगा वो आपका प्रॉफिट होगा। और वहीं पे मैं बोलूँ कि आपका सौ रुपये का एक्सपेंसेस था और इनकम सिर्फ एट्टी रुपीज़ है, तो वहाँ पे क्या इनकम कितनी, एट्टी माइनस हंड्रेड, तो नेगेटिव आंसर आएगा कि बीस रुपये का आपको वहाँ पे लॉस हो गया। तो ये प्रॉफिट था और वहीं पे आपका लॉस भी इसी के साथ आपको समझ में आ गया होगा। अब हम पढ़ते हैं उसके बाद गेन। गेन मतलब क्या होता है, अब जैसे ये प्रॉफिट हुआ है ना, अभी थोड़ी देर पहले पढ़ा प्रॉफिट, वो प्रॉफिट ही आपका गेन की तरह होता है। गेन और प्रॉफिट सिमिलर होते हैं। मतलब मैं आपको बता दूं कि गेन या अभिवृद्धि क्या होता है।
जैसे प्रॉफिट आपको कब होता है? जब आप जनरली अपने कंपनी में कोई माल बन रहा है और उसको बेचते हैं और उस पर कोई प्रॉफिट होता है, मतलब उसको बेचने से जो प्रॉफिट होता है उसको तो हम प्रॉफिट कहते हैं। लेकिन गेन होता है ना, वो जैसे आप अपनी असेट्स को सेल करते हैं। क्या करते हैं? अपनी असेट्स को सेल करते हैं। मतलब असेट्स मतलब आपने मशीन है या अपनी कंपनी का फर्नीचर है उसको सेल किया है और उस पर जो अगर प्रॉफिट हुआ है, असेट्स जैसे आपकी लाइक थी एक लाख की, कितनी की? वन लाख की, और उसको आपने सेल कर दिया मतलब 150 लाख में, कितने में? 150 लाख में। तो यहाँ पे जो आपको 50,000 का जो होगा वो प्रॉफिट नहीं कहला के उसको हम क्या कहेंगे? गेन कहेंगे। क्या कहेंगे? अभिवृद्धि कहेंगे। मतलब आपकी अभिवृद्धि होती है वो आपकी कंपनी की जो संपत्तियाँ हैं और उसको बेचा और उसके ऊपर, मतलब जनरली क्या है वो जनरल सेल नहीं होनी चाहिए, जनरल आपका ट्रांजैक्शन नहीं होना चाहिए, साल में इक्का तुक्का बाई चांस हो जाता है और उस पर अगर आपको कोई प्रॉफिट होता है तो वो आपका गेन होता है। कंपनी में कोई इंश्योरेंस करवा रखा था और इंश्योरेंस से में क्या होता है कि आपने अपने माल का इंश्योरेंस करवाया था, माल चोरी हो गया या जल गया और उससे आपकी इंश्योरेंस कंपनी ने आपको भरपाई की, आपको क्लेम दिया, तो वो आपने क्लेम किया और उसका क्लेम आपको मिला, तो उसमें क्या होता है आपका जैसे दस हज़ार का माल जला और आपका जो क्लेम है वो बारह हज़ार रिसीव हुआ, तो वहाँ पे आपको दो हज़ार का गेन होता है। तो गेन आपको समझ में आ गया हो कि गेन क्या होता है या अभिवृद्धि क्या होती है और प्रॉफिट क्या होता है। प्रॉफिट जनरल होता है और गेन स्पेशल होता है, कभी-कभी मिलता है। लॉस आपको समझ में आ गया होगा, मैंने अभी प्रॉफिट का एग्जांपल दिया तो साथ में आपका लॉस कंप्लीट हो गया था। डिस्काउंट, डिस्काउंट मतलब बट्टा। बट्टा क्या होता है? बट्टा भी दो तरीके से होता है, एक होता है ट्रेड डिस्काउंट और एक होता है कैश डिस्काउंट। एक होता है ट्रेड और एक होता है cash. Trade discount and cash discount. तो ट्रेड डिस्काउंट मतलब व्यापारिक बट्टा और कैश डिस्काउंट मतलब नकद बट्टा। तो बट्टा क्या होता है पहले तो यही समझ लें, ट्रेड और कैश तो आगे जाके समझ जाएंगे। तो बट्टा क्या होता है, जैसे आपने डिस्काउंट में, आपने डिस्काउंट से तो समझ में आ गया होगा, जनरली आप किसी दुकान पे जाते हैं और वहाँ पे किसी चीज़ की शॉपिंग करते हैं, कुछ खरीदते हैं और बदले में वहाँ पे क्या डिस्काउंट ऑफर चल रहा था, सौ की चीज़ आपको दस रुपये डिस्काउंट पे नब्बे रुपये में मिल गई, ठीक है। तो कंपनी जो दुकानदार था उसने आपको डिस्काउंट दिया कि लिया? डिस्काउंट दिया है ना आपको, आपको रिसीव हुआ और उसने उसको डिस्काउंट को दिया है, तो मतलब उसको क्या हुआ, लॉस, और आपको क्या हो गया, प्रॉफिट हो गया। तो डिस्काउंट क्या होता है कि किसी भी कंपनी द्वारा अपने माल की जो सेलिंग प्राइस होती है उसमें कुछ दर तक या कुछ रेट तक कम करके और फिर उस चीज़ को सेल करना। तो सेलिंग प्राइस और एक्चुअल सेलिंग प्राइस में से जो डिफरेंस निकालते हैं उस डिफरेंस को हम क्या कहते हैं, डिस्काउंट। अब डिस्काउंट दो तरीके से हो, हो सकते हैं, ट्रेड डिस्काउंट और कैश डिस्काउंट। ट्रेड डिस्काउंट और कैश डिस्काउंट हम आगे पढ़ेंगे। अब होता है वाउचर।
वाउचर क्या होते हैं? वाउचर वो होते हैं जो प्रमाणिक मतलब आप कहीं दुकान पे सामान खरीदने जाते हैं, बिल देते हैं साथ में तो वो बिल ही एक तरीके से वाउचर होते हैं, आपके प्रमाणक होते हैं, एक प्रूफ होता है कि हमने उस कंपनी से या उस जगह से या उस दुकान से माल ख़रीदा है या वहाँ से बेचा है, रोकड़ ख़रीदा है या मतलब नकद में ख़रीदा है, कैश में ख़रीदा है या उधार में तो वो चीज़ होती है। तो यहाँ पे क्या होता है, जैसे आप किसी कंपनी से या किसी जगह से, किसी दुकान से अगर कैश में खरीदते हैं, कैश में माल खरीदते हैं और वहाँ पे जो आपको रिसिप्ट मिलती है, जो स्लिप मिलती है, उसको हम कहते हैं रिसिप्ट। उसको क्या कहते हैं? रिसिप्ट। मतलब आपका नकद में लेन देन हुआ और बदले में जो आपको वाउचर मिला, उस वाउचर को हम कहते हैं रिसिप्ट। और दूसरा जो रहता है आपका कि आप क्या करते हैं, माल है जो नक, नकद खरीदते हैं और सॉरी रिसिप्ट है जिसमें आपको पेमेंट, आपने पेमेंट किया, मतलब दुकानदार को पेमेंट किया है, कैश पेमेंट किया और बाद में माल लिया है, तो वहाँ पे तो होता है रिसिप्ट। अब आपके लिए वो रिसिप्ट है, लेकिन दुकानदार के लिए क्या है, वो कैश मेमो है। उसके लिए क्या है, कैश मेमो। मतलब आप अपनी दुकान लेके बैठे हो और आपने मुझे माल बेचा, तो मुझे जब वो स्लिप काट के दोगे तो मेरे लिए तो होगी रिसिप्ट और आपके लिए क्या होगी, वो कैश मेमो होगी, मतलब नकद में ही हुआ दोनों का लेन देन। और वहीं पे अगर आप अपना माल है जो मुझे उधार बेचते हैं, क्या करते हैं, उधार में बेचते हैं या उधार में खरीदते हैं, तो वहाँ पे एक इनवॉइस होता है, इनवॉइस नंबर बनते हैं। तो ये आपका वाउचर जो एक प्रमाण, एक प्रूफ का काम करते हैं, कैश मेमो लाइक जैसे रिसिप्ट है, इनवॉइस नंबर या इनवॉइस वाउचर होता है, तो ये सारे आपके वाउचर हो गया। तो ऐसे करके ये वाउचर हमें आगे जाके मिलेंगे पूरे अच्छे से व्याख्या करके, तो उनको हम आगे और भी पढ़ेंगे। अभी जनरली उसका इंट्रोडक्शन ले लो कि होती क्या चीज़ है। गुड्स, गुड्स मतलब माल, माल कौन सा माल, जो कंपनी जिस माल को बना रही है, जिस माल में वो अपना सेल करके व्यापार कर रही है, उसको हम क्या कहते हैं, कंपनी का माल। कंपनी का माल, जैसे जूते की कंपनी है तो जूते बनाने वाली कंपनी के लिए माल क्या होगा, बने हुए जो जूते होंगे वही उसका माल होगा। जैसे फर्नीचर की कंपनी है तो उसमें उसका माल क्या होगा, उसका माल वही होगा जैसे लकड़ी, कच्ची लकड़ी है, या मतलब माल में, माल में भी उसको क्लासीफाई किया है। माल भी तीन तरीके के होते हैं। माल भी कितने तरीके के होते हैं, तीन तरीके के होते हैं। पहला माल होता है कच्चा माल, मतलब रॉ मटेरियल, और दूसरा माल होता है डब्ल्यू I P, मतलब वर्क इन प्रोग्रेस। ऐसा माल जो अभी मशीनों में प्रोग्रेस में चल रहा है, अभी न तो पूरा तैयार हुआ है न वो माल कच्चा है, तो वो बीच में है, तो इसलिए उसको कहते हैं वर्क इन प्रोग्रेस। और एक होता है थर्ड फिनिश।
फिनिश गुड तो मतलब ये फिनिश गुड्स हो गया, ये रॉ मटेरियल हो गया और ये डब्ल्यू I P मतलब वर्क इन प्रोग्रेस। तो माल माल क्या हुआ, जो कच्चा माल है, मतलब फर्नीचर की कंपनी है और उसके पास अगर लकड़ी के डंठल पड़े हैं कच्चे अभी फर्नीचर बनाने के लिए, तो वो उसका रॉ मटेरियल हो गया। और जो लकड़ियाँ डंठल भी नहीं है और ना बन के तैयार हुई है फर्नीचर के रूप में, तो वो बीच में अभी काम में चल रहा है, उनकी किसी की घिसाई चल रही है, किसी को कट किया जा रहा है, तो ऐसे करके वो अभी क्या चल रही है, वर्क इन प्रोग्रेस में चल रही है। मतलब हिंदी में उसको कहते हैं अर्धनिर्मित माल और इंग्लिश में वर्क इन प्रोग्रेस। थर्ड माल होता है फिनिश, मतलब रॉ मटेरियल से वो वर्क इन प्रोग्रेस में आया, वर्क इन प्रोग्रेस में तैयार होके वो क्या बन गया आपका तैयार माल यानी फिनिश गुड्स बन गया। तो ये माल आपके तीन तरीके से कंपनी में होते हैं। अब है परचेज, जैसे सेल होता था वैसे परचेज। परचेज क्या होती है आपकी कि आप माल खरीदते हैं किसी से, भले कच्चा माल खरीदो या किसी से तैयार माल खरीदो, तो वो माल क्या किया आपने खरीदा, मतलब माल अगर कंपनी खरीद रही है तो हम उस खरीदे गए माल को क्या कहेंगे, परचेज कहेंगे। अब परचेज भी दो तरीके की होती है, कैश में परचेज होती है और क्रेडिट, मतलब on cash purchase, on credit purchase. Cash मतलब नकद में माल खरीदते हो और क्रेडिट मतलब आप क्रेडिट यानी उधार में माल खरीदते हो, तो cash purchase and credit purchase. अब रहता है ड्रॉविंग्स। ड्रॉविंग्स मतलब आहरण। आहरण मतलब क्या होता है कि जैसे आपका बिजनेस है और आप क्या करते हो, अपने घर पे अपनी बहन की शादी है और वहाँ पे क्या अगर बहन की शादी में पैसों की ज़रूरत पड़ेगी तो सिस्टर की शादी में आपने अपने बिजनेस से एक लाख रुपए निकाल कर अपनी बहन की शादी में निकाला, तो ये एक लाख कंपनी के जो बिजनेस था आपका, क्या ये बिजनेस का कोई खर्चा था? नहीं, बिजनेस का बिजनेस रिलेटेड कोई, मैंने पहले ही बताया बिजनेस अलग होता है और बिजनेसमैन अलग होता है। तो बिजनेस और बिजनेसमैन दोनों जब आपस में अलग हैं तो बिजनेस से अगर पैसा बिजनेसमैन निकाल के जा रहा है तो ऑब्वियसली बिजनेस कहेगा कि तुमने मेरे यहाँ से पैसा निकाला है, तो उसको क्या कहेंगे, उसको आहरण यानी ड्रॉविंग कहेंगे। अपने पर्सनल यूज़ के लिए बिजनेसमैन अपने पर्सनल यूज़ के लिए अगर बिजनेस से पैसा निकालता है या कोई चीज़ भी नहीं, ज़रूरी नहीं है कि वो कैश में ही ड्रॉविंग करे, हो सकता है सिस्टर की शादी में उसने क्या किया, माल भी लिया ना, अपनी दुकान किराने की थी भाई साहब, तो किराने की दुकान में क्या माल हमने क्या निकाल दिया, माल का भी तो ड्रॉविंग किया, तो वो जो आपका ड्रॉविंग है वो परचेज यानी गुड्स में भी हो सकता है और कैश में भी हो सकता है, दोनों में। आप शादी में माल का उपयोग भी कर सकते हैं और आप शादी में कैश का भी यूज़ कर सकते हैं। तो दोनों ही दशाओं में कंपनी से तो गया ना, माल गया या पैसा गया, तो वो कंपनी उसको क्या कहेगी, ड्रॉविंग यानी आहरण कहेगी। स्टॉक, स्टॉक कंपनी के दो तरीके के होते हैं, एक होता है ओपनिंग स्टॉक और एक होता है क्लोजिंग स्टॉक। स्टॉक क्या होते हैं, स्टॉक वही कि कंपनी के पास जो भी माल है, जो भी मैंने बताया कि माल क्या होते हैं, तो जो भी माल है, माल का ओपनिंग स्टॉक कितना था, मतलब वर्ष के शुरुआत में जब आपने बिजनेस लगाया तब आपके पास कितना माल खुद का था, और फिर पूरा साल एंड किया, एंड करते हैं तो एंड करते हैं तो माल बनाएंगे, माल होगा तो उसको सेल भी तो करेंगे, तो सेल करने के बाद हमारे पास कितना माल बचा, तो ओपनिंग एंड क्लोजिंग बैलेंस होता है स्टॉक का, stock closing stock and opening stock, मतलब अंतिम, अ, स्टॉक और एक होता है ओपनिंग स्टॉक। तो आपका बिगिनिंग एंड क्लोजिंग दोनों स्टॉक मैंने बता दिया। स्टॉक क्या होता है, मतलब आपके माल का जो आपके पास स्टॉक कर रखा है वो आपका माल होता है। अगला है डेटर्स। डेटर्स क्या होते हैं, मैंने पहले भी बताया था कि अगर आप माल को क्या करते हो, उधार में बेचते हो, आप अपनी कंपनी का अपने बिजनेस का कुछ माल है जो उधार बेचते हो, उधार में सेल करते हो, मतलब क्रेडिट सेल करते हो, तो उससे क्या होता है, सामने वाले पै-, लोग हैं जो आपको पैसे देंगे, क्योंकि आपने उधारी की है तो वो दो तीन महीने में पैसे तो देंगे ना, तो वो देते हैं देनदार, उनको जो उधार माल जिनको बेचते हैं उसको हम क्या कहते हैं, डेटर्स। मतलब आपने क्या किया है, क्रेडिट सेल करेंगे तब आपके क्या बनेंगे, डेटर्स बनेंगे। क्या बनेंगे, देनदार। और वहीं पे क्रेडिटर, लेनदार, मतलब आप क्या करोगे, वहाँ पे सेल था तो यहाँ पे क्या होगा, तो दोनों में क्रेडिट, यहाँ पे क्या होगा, क्रेडिट में परचेज होगी। क्या होगी, क्रेडिट में परचेज होगी तो आपके क्रेडिटर बनेंगे, और क्रेडिट में सेल मतलब माल बेचेंगे तो आपके देनदार बनेंगे, डेटर्स एंड क्रेडिटर्स। तो I hope आपको जो ये लैंग्वेज थी समझ में आ गई होगी। मैंने जहाँ तक बताया, एक बार आप इसको खुद अपनी तरफ से रिवाइज़ करना और इसको जो इसके नाम है ना, जो इसके वर्ड्स हैं उनको थोड़ा ध्यान में रखना, क्योंकि आपके अब जब अकाउंटिंग करना शुरू करेंगे ना तो यही जनरली सारे वर्ड्स यूज़ होंगे जहाँ पे आपको इसी नामों से उनका लेखा करना होगा, इन्हीं से आपको उसका, अ, अकाउंटिंग करना होगा। जब भी माल बेचेंगे तो बेचने की टाइम आप क्या यूज़ करेंगे, आप सेल करेंगे। तो मतलब जब आप एंट्री बनाना सीखेंगे तो उस एंट्री में आपके ये सारे वर्ड्स हैं जो यूज़ आएंगे कि सेल क्या होता है, परचेज़ क्या होता है, आपका क्रेडिट सेल क्या होता है, उम, कैश में सेल क्या होता है, एक्सपेंसेस क्या होता है, रेवेन्यू क्या होता है, एक्सपेंडिचर क्या होता है, प्रॉफिट क्या होता है, एसेट्स क्या है, लायबिलिटी क्या है, और फिर कैपिटल क्या है। कैपिटल अगर नहीं दे रखी है और एसेट्स और लायबिलिटी दे रखी है तो आप कैसे निकालेंगे कि कैपिटल कितनी है बिजनेस की। तो आपको फॉर्मूला मैंने बताया है कि एसेट और एसेट्स में से लायबिलिटीज़ को माइनस करेंगे तो आपको कैपिटल मिल जाएगा। और मैं कहूँ कि आपकी असेट्स नहीं दे रखी है तो आप क्या करेंगे, लायबिलिटी और कैपिटल को ऐड कर देंगे तो आपकी असेट्स मिल जाएगी। और आपको मैं कहूँ कि कैपिटल और एसेट्स तो दे रखी है लेकिन लायबिलिटी नहीं दे रखी है तो आप वापस सेम वही करेंगे, एसेट्स में से कैपिटल को माइनस कर देंगे तो लाइबिलिटी मिल जाएगी। तो इस फॉर्मूले को आप अपनी तरफ से कि एक बार कैपिटल निकालो, एक बार एसेट्स को निकालो और एक बार लाइबिलिटी को निकालो। तो ऐसे करके आप इसको फॉर्मूले को अच्छे से याद कर लें। मतलब याद रटने जैसा कुछ नहीं है, आपको फॉर्मेट है, इसके अपने आप समझ में आ जाएगा। धीरे धीरे जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे आपको याद भी होता जाएगा। जनरल देखना ये इंग्लिश वर्ड है तो ऐसे करके आप डरना मत कि ये बहुत इंग्लिश में चल रहा है, मेरे को समझ में नहीं आएगा, क्या पता नहीं, बहुत जनरल है, बस यही वर्ड्स हैं, इन्हीं को याद करना है और इन्हीं से बस इतनी ही इंग्लिश होगी आपके, ज़्यादा इंग्लिश नहीं आने वाली। तो इतनी इंग्लिश में आप अपना याद कर लोगे तो आपका बेड़ा पार हो जाएगा। ये वर्ड्स आपको हमेशा याद रखने होंगे। मैं कह दूँगी सेल्स, तो अब आप वहाँ पे बैठ बैठ के सोचेंगे कि ये सेल्स क्या होती है। मैं कह दूँगी क्रेडिट सेल्स और कैश क्रेडिट दोनों बोल दूँगी, और आप कहेंगे कि मैम ये कैश में सेल क्रेडिट में सेल आप लिखे जा रहे हैं, ये होता क्या है, इसका मतलब तो हमें मालूम ही नहीं है, तो तो फिर गड़बड़ हो जाएगी। मैं कहूँगी डिस्काउंट दो, तो डिस्काउंट आप करोगे, डिडक्ट करोगे, डिस्काउंट लगाओगे, तो वहाँ पे आपको डिस्काउंट का मीनिंग ही नहीं पता कि डिस्काउंट होता क्या है, तो एंट्री कैसे बनेगी। तो ये वर्ड्स आपको पता होने चाहिए। ड्रॉविंग क्या होता है, स्टॉक कितने टाइप्स के होते हैं, डेटर्स क्या होते हैं, क्रेडिटर्स, ये पूछे जाते हैं, देनदार किसे कहते हैं, लेनदार किसे कहते हैं, तो ये तो आपको पूछे जाएंगे। ये सवाल तो आपको पूछे जाएंगे कि ये होता क्या है, फॉर्मूला जो आपका है, एसेट्स हैं, लाइबिलिटी है, ये सारे आपको पूछे जाएंगे। छोटे छोटे सवालों में आपको ये बताने होंगे, आपके थ्योरी में ये सवाल पड़ेंगे। तो आज का ये चैप्टर कंप्लीट हुआ। आपका जो अकाउंटेंसी का फर्स्ट चैप्टर था एलेवेंथ क्लास का, वो ख़त्म हुआ। यहाँ तक ही था, इतना ही एंड था, थ्योरी थी आपकी ख़त्म हो गई। अब कल से हम जो नेक्स्ट अगला एपिसोड होगा आपका, अगला पार्ट होगा अकाउंटेंसी का, वो आपका जो हम अगली पार्ट में पढ़ेंगे और वहाँ पे आपका प्रैक्टिकल शुरू हो जाएगा। तो ध्यान रखना कि ये थ्योरी तैयार होगी तभी आप प्रैक्टिकल कर पाएंगे। तो ईमानदारी से इसके नोट्स बना लेना। अगर आप सोचेंगे बाद में बना लूँगा, वीडियो है बाद में बना लूँगा, वीडियो तो कोई डिलीट भी कर देगा, कहीं क्या पता कुछ हो जाए। तो आप जितना हो सके अपनी तरफ से फटाफट प्रिपेयर हो जाए। वैसे भी बहुत कम टाइम मिला है आपको तैयारी करने का और ये टाइम तो चला जाएगा। तो जल्दी से जल्दी इसके नोट्स बना के फर्स्ट चैप्टर बिल्कुल क्लियर करके रख दें कि बस मेरा पहला चैप्टर तो ख़त्म हुआ। फिर उसके बाद हमारे जो अकाउंटेंसी के जो सिद्धांत का चैप्टर है उसको हम, सैद्धांतिक आधार का जो चैप्टर है उसको हम कंप्लीट करेंगे जल्दी से जल्दी और स्टार्ट करने वाले हैं अगले पार्ट में। तो thank you so much, all the best. आपका फर्स्ट चैप्टर कंप्लीट हुआ। Thank you.